Hello dear friends, welcome back to channel JS Commerce Classes. इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं TYBCOM के एक इंपॉर्टेंट चैप्टर की तरफ, that is the registration under the GST law. ये चैप्टर में से आपको 10 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। मैं आपको डायरेक्टली बहुत इजी वे में समझाने की कोशिश करूँगा किस बेसिस पे आपके क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चन को करने से पहले कुछ बातों का हमको ध्यान रखना पड़ेगा, थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि भाई रजिस्ट्रेशन किसके लिए ज़रूरी है। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप एक शॉप ओपन कर रहे हो तो और आप एक बिजनेसमैन हो, कोनो बिजनेसमैन हो, तो क्या आपको जीएसटी का रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है? यस और नो। देखो सभी के लिए ज़रूरी नहीं है। अगर आप लोग ने ऑब्जर्व किए रहेंगे आपके नियर बाई जो भी शॉप्स होगी तो देखो हर एक के पास में जीएसटी नंबर नहीं है। हाँ, लेकिन कुछ शॉप के पास में है। ऐसा क्यों भाई? जिसके पास नहीं है उसके पास में वो इनकम टैक्स वाले क्यों नहीं आ रहे? कुछ रीज़न होता है इसके पीछे डियर फ्रेंड्स। तो वही चीज़ें हम लोग क्या करने वाले इस वीडियो में शेयर करने वाले, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना और आपको 10 मार्क्स चाहिए तो पूरा बेसिक टू आपके एग्जाम्स में कैसे सम्स आते हैं वो भी हम लोग क्या करने वाले, कवर करने वाले। तो सबसे पहले आप लोग समझ गए रजिस्ट्रेशन अंडर द जीएसटी, मतलब क्या आपको रजिस्ट्रेशन करना है या नहीं, क्या आप लोग लाइबल हो, आपको कंपलसरी है। अगर ज़्यादा दो, अगर ऐसा रहा तो कोई भी नहीं करेगा, कुछ कंडीशंस होगी तभी तो इंसानों को क्या करना पड़ता है रजिस्ट्रेशन। कोई भी इंसान आज के टाइम पे गवर्नमेंट को पैसा देना चाहता नहीं है, लेकिन कुछ कंडीशंस होती है, अगर वो फुलफिल होती है तो आपको मजबूरी में जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करवाना ही पड़ेगा, एल्स आपके ऊपर फाइन हो सकता है। तो इसी के डर के कारण क्या कराते हैं लोग, अपना रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं। डन, चलो सर समझ में आ गया। अब सबसे पहला आप लोगों को ये बेसिक चीजें पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि पर्सन लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन, मतलब कौन सा पर्सन लायबल है। सेक्शन 22 क्या बोलता है, जरा ध्यान से सुनेंगे। दो कंडीशन है डियर फ्रेंड्स, आपको बहुत इजी वे में समझाऊंगा जो आपके डायरेक्टली बुक में दिया हुआ है। पहली कंडीशन क्या बोल रहा है, एव-, दो एवरी सप्लायर, मतलब सप्लायर का मतलब जो सेल्स कर रहा है, लायबल टू बी रजिस्टर्ड, सभी को रजिस्ट्रेशन, इफ कुछ कंडीशंस आ गई। क्या हो गया, कंडीशंस आ गई। एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब होता है थ्रेशोल्ड। क्या होता है डियर फ्रेंड्स, थ्रेशोल्ड। मतलब फॉर एग्जांपल साल भर में तुमने 40 लाख का सेल किए, 50 लाख का सेल किए, टर्नओवर मतलब कितना तुमने सेल्स की, प्रॉफिट की बात नहीं हो रही है डियर फ्रेंड्स। टर्नओवर मतलब होता है कितना आप लोगों ने साल भर में सेल किए।
एग्रीगेट, एग्रीगेट मतलब पूरा टोटल कर लेना भाई, जनवरी में कितना किए, फेब में कितना किए, दिसंबर में कितना किए, पूरा देने का पूरा टोटल। एग्रीगेट मतलब क्या होता है डियर फ्रेंड्स, फिर से मैं बोल रहा हूँ, एग्रीगेट का मतलब होता है टोटल। मुझे आवाज नहीं आई आप लोगों की, मुझे तो आवाज नहीं आई। सर क्या पागल जैसे बात करते हो, आवाज आएगी ना डियर फ्रेंड्स। अगर आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करते जाओगे तो मुझे समझ में आएगा। हाँ डियर स्टूडेंट्स आपको समझ में आ रहा है। एग्रीगेट मतलब total, total turnover in a financial, मतलब पूरे साल भर में एक्सीड ज्यादा। किस फॉलोइंग लिमिट, मतलब दो कंडीशन दी हुई है, सेक्शन 22 सबसेक्शन 1 दिया हुआ है, उसके बाद में एक और। सबसे पहले कंडीशंस क्या बोल रहा है जरा ध्यान से सुनेंगे डियर स्टूडेंट्स। अरुणाचल प्रदेश, अगर तुम सप्लाई ऑफ गुड्स, मतलब तुम खाली गुड्स सोल्ड करते हो, क्या करते हो, फॉर एग्जांपल आपकी कोई शॉप है, स्टेशनरी की शॉप होगी, ऐसा वगैरह वगैरह, आप गुड्स सप्लाई करते हो। क्या सप्लाई करते हो? सप्लाई मतलब सेल, गुड्स की बात हो रही, क्या बात हो रही है? गुड्स की। अगर आप सप्लाई क्या करें, सिर्फ और सिर्फ गुड्स सोल्ड कर रहे, क्या करें, गुड्स, खाली सप्लाई गुड्स सोल्ड कर रहे, क्या सामान कोई। अगर आपका ये स्टेट है, अगर आप ए स्टेट से बिलोंग करते हो डियर फ्रेंड्स, कौन सा स्टेट है? अरुणाचल प्रदेश। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ए फॉर अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद में है तुम्हारा मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पौंडीचेरी, सिक्किम, तेलंगाना, उत्तराखंड एंड केरला। ठीक है, ये कितने नाम हो गए जरा ध्यान से सुनेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, मतलब ये 10 स्टेट में अगर आप सेलर हो, अगर आपकी 10 ये स्टेट में अगर आपकी दुकान है तो आपका अगर 20 लाख टर्नओवर होता है, सर क्वेश्चन में दिया रहेगा, क्या दिया रहेगा ना भाई, क्लियरली दिया रहेगा क्वेश्चन में। अगर ऐसा दिया है कि भाई ये जो सप्लाई जो करता है वो मिजोरम का है, अब तुम कहाँ सप्लाई कर रहे हो उससे मतलब नहीं, आपका मेन ऑफिस किधर है। अगर ये कंडीशन ये जगह में आता है तो तुम्हारा 20 लाख तक सेल हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल 19 लाख तक सेल है तो आपको रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं। जहां पर 20 लाख क्रॉस हो गया, 20 लाख 100 भी हो गया, तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। कौन से कौन से स्टेट में? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पौंडीचेरी, सिक्किम, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तराखंड। याद कर लो फटाफट। अब इसमें से किसका किसका कौन सा गांव है मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, नेटिव प्लेस।
अगर बचा हुआ कोई भी देश मतलब स्टेट हो तो जैसे महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और उसके बाद में उत्तर प्रदेश हो गया, अगर आप ऐसे स्टेट से आते हो, ये 10 स्टेट के छोड़ के जो भी स्टेट है तो वहाँ के लिए 40 लाख। सर ये तो बहुत गलत बात है ना सर, ऐसे जगह पे 20 लाख बाकी जगह पे 40। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ की पॉपुलेशन कम है तो इन लोग क्या बोलेंगे, मेरा तो उतना सेल्स होने में टाइम। गवर्नमेंट चतुर है, गवर्नमेंट को पता है कि इन लोग का 20 लाख भी हो गया मतलब इन लोगों के लिए बहुत है, बिकॉज वहां पर ऑलरेडी क्या है, पॉपुलेशन कम है, इसके लिए ये स्पेशल स्टेट में आते हैं। 10 स्टेट कौन से बताएगी, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम। देखो एम एम याद रखने का, एम थ्री हो जाएगा तुम्हारा ए एम, ठीक है, आम याद रख लो, ठीक है, एम एन, अमन तो ऐसे याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में S T two, S T U K याद रहेगा dear friends, Aman S T U K, ठीक है, ए से अरुणाचल प्रदेश, एम से 3 आते हैं, मिजोरम आएगा, उसके बाद में मणिपुर आएगा, मेघालय, एन फॉर नागालैंड हो जाएगा, उसके बाद में पौंडीचेरी, अच्छा पी से भी तो आ रहा है, पी भी लिखना है तुमको, ठीक है। अब ये कंडीशन समझ में आ गई 20 और 40 लाख की। हाँ सर, हम बुक के हिसाब से जाएंगे, ठीक है। आगे, in case of Kerala state the Kerala GST website mention that is mention old limit of whatever, मतलब केरला में पहले दिया था 20 lakh registration case of supply of goods, ऐसा पहले दिया था। केरला में कितना दिया था डियर फ्रेंड्स, 20 लाख। अब अगर आप supply of goods and supply of service, service का मतलब जैसे अगर आपका कोचिंग क्लासेस हो गया या आपका कोई ऑफिस हो गया, अगर ऐसा कुछ है जहाँ पे सर्विस हो रही है, क्या सप्लाई कर रहे हैं आप, सर्विस सप्लाई कर रहे हैं, मतलब गुड्स एंड सर्विस दोनों आ रहा है, क्वेश्चन में लिखा रहेगा गुड्स एंड सर्विस, तो उसकी कंडीशन क्या है, ये 4 स्टेट के लिए 10 लाख है और बचे हुए स्टेट के लिए 20 लाख। मतलब अगर हम लोग बात करें गुड्स एंड सर्विस तो इसमें 4 स्टेट ही आते हैं डियर फ्रेंड्स जो स्पेशल कैटेगरी में, that is a Manipur, Mizoram, Nagaland, Tripura. M two N T, M N T, क्या बोला मैंने, M N T, Mizoram, Meghalaya, N for Nagaland, T for Tripura. यहां पर अगर आप सब मतलब सर्विस भी है और गुड्स भी है तो 10 लाख रहेगा और रेस्ट ऑफ बचे हुए के लिए 20 लाख रहेगा। ये 4 चीज समझ में आ गई सर, समझ में आ गई सर। किसको किसको, जैसे अगर मैं क्या फॉर एग्जांपल बाहर की कंट्री में भेज रहा हूँ उसके लिए भी कंडीशन है, तुम्हारा टर्नओवर किसको भी देख के हो रहा है dear friends. For example all taxable supply excluding the value inward supply in which taxable, जैसे कि आपने जिसके ऊपर फॉर एग्जांपल आप लोगों ने माल बेचा 1 लाख का और उसके ऊपर ऑलरेडी आपने 10 लाख का टैक्स भर चुके हो, तो आपको 10 लाख का फिर से भरने की जरूरत नहीं 1 लाख की, खाली आपको 1 लाख का ही सल, मतलब जितना आपने टैक्स लिए ना वो आपको ऐड करने की जरूरत नहीं। जितना सेल्स कर रहे हो आप, कितना कर रहे हो, जितना भी सेल्स कर रहे हो उसके ऊपर टैक्स।
एग्जम्पशन सप्लाई मतलब कुछ चीज़ें होगी भाई जिसके ऊपर टैक्स नहीं लगता है, लेकिन वो भी तुम्हारा टर्नओवर में ऐड हो जाएगा। क्या बोल रहा, जो जो तुम चीज़ सेल कर रहे हो, भले वो एग्जम्पशन है, गवर्नमेंट बोलती है इसके ऊपर टैक्स मत बना, लेकिन वो भी टर्नओवर के अंदर क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, फिर से बोल रहा हूँ, टर्नओवर के अंदर ऐड होगा। क्या होगा, ऐड होगा। इंटर स्टेट सप्लाई करो, इंटर स्टेट सप्लाई करो, या तो एक्सपोर्ट करो, कुछ भी करो, तुमको क्या करना पड़ेगा, सभी के सप्लाई के ऊपर एग्रीगेट करना है। क्या करना है, एग्रीगेट। समझ में आ गया? ये बेसिक चीजें थी जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया। यहाँ पर दिया हुआ देखो, taxable supply, exempt supply, export, question में कुछ भी सप्लाई दिया है सभी को प्लस करना है। क्या करना है, एग्रीगेट करना है, मतलब प्लस करोगे डियर फ्रेंड्स। क्या करोगे, प्लस करोगे, ठीक है। अब सर ऐसे कौन से लोग हैं जिसको नहीं करना है, person not liable for registration. सबसे पहला है जिसमें हम लोग बोल सकते हैं एग्रीकल्चर, जो एग्रीकल्चर का काम करता है और सप्लाई कर रहा है गुड्स, उसको टैक्स भरने की ज़रूरत नहीं है। प्लस जो गवर्नमेंट का बंदा है, मतलब जो गवर्नमेंट के जैसे काम करता है, लोगों की सेवा कर रहा है, वो स्पेशल क्वेश्चन में दिया रहेगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है person engage exclusive in supply of goods and service not liable for tax, the person engage exclusive in the supply of goods and wholly exempted. मतलब ऐसे कुछ जिसमें गवर्नमेंट ने बोली कि भाई ये तुम करोगे, मैं इसके ऊपर तुम्हारा रजिस्ट्रेशन नहीं लूँगी, और एग्रीकल्चर हो गया। और कभी-कभी गवर्नमेंट बोली भाई ये मेरा बंदा ही है, इससे तुम तक टैक्स लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे लोगों के लिए यहाँ पे दिया हुआ है person exclusive making supply of non taxable और होली एग्जेम्प्टेड। ऐसे गुड्स जैसे जीरो जिसके ऊपर जरा भी टैक्स नहीं लगता है, अगर वो ऐसे गुड्स को सप्लाई कर रहा है, सर्विस कर रहा है या गुड्स कर रहा है, तो उसको रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है। नॉन टैक्सेबल है या है ही नहीं इसके ऊपर टैक्स। ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट है जिसके ऊपर टैक्स लगता ही नहीं। जब मैं टैक्स लूँगा ही नहीं तो टैक्स भरूँगा क्यों? डन सर, डन। थोड़ा सा बेसिक क्लियर हो गया, मैंने कोशिश किया एकदम इजी वे में समझाने के लिए, ठीक है। अब मैं डायरेक्टली आप लोग को इसका एक सम बताता हूँ ताकि आपको और इजी समझ में आएगा। मेरी कोशिश रहेगी कि आपको सारी चीज़ें यहीं पर ही डाउट क्लियर हो जाना चाहिए। For example, Mister K is a new dealer, from the information find out the which day he will be liable registration. और क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी नहीं दिया कि कहाँ का है, मतलब ये नॉर्मल पर्सन है, कोई स्टेट का नाम नहीं दिया तो नॉर्मल है। डेट दे दिया है, परचेज दे दिया है और सेल्स दे दिया। क्या बोला, परचेज से मुझे मतलब नहीं है, ताकि मुझे क्या फाइंड आउट करना है, जीएसटी उसको ज़रूरी है कि नहीं रजिस्ट्रेशन, जिससे मुझे सेल्स चाहिए, मतलब सप्लाई चाहिए। क्या चाहिए, सप्लाई चाहिए। तो परचेज को भूल जाओ, आपके पास में परचेस है ही नहीं समझो, ठीक है। सबसे पहले solution, a person is liable, answer कैसे लिखोगे, person is liable to get registration under GST. कब होगा, If aggregate turnover, अरे जोर से बोलो, एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड, एग्रीगेट मतलब जितना भी वो सेल्स कर रहा है सबको प्लस करने पे अगर 40 लाख से ज़्यादा हो जाता है तो ही उसको क्या करना है, टैक्सेबल। लेकिन turnover include taxable and exempt suppliers, calculation अभी हम लोग नहीं कर दी। सबसे पहले तो जो जो तुम्हारा सेल्स है ना वो लिखेंगे हम लोग। जैसे कि चार, देखो एक दो तारीख को जो हो रहा था वो हम लोग लेंगे नहीं, डायरेक्ट 4 तारीख को कितना हो रहा है सेल्स, 16 लाख और टैक्स फ्री कितना, मैंने क्या बोला टैक्सेबल भी लेना है और टैक्स फ्री भी लेना है, तो 16 लाख 14 लाख, तो हम लोग ने क्या ले लिया 16 लाख 14 लाख, तो दोनों को 16 लाख 1 लाख 40 दोनों को प्लस करना है। यहाँ लिखोगे कम्युलेटिव सेल्स, कम्युलेटिव मतलब प्लस करोगे। अब उसके बाद में सेल्स कब हो रहा है डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे देखो 11 तारीख को हो रहा है, 5 लाख 11 लाख, 5 लाख 11 लाख। अब क्या करोगे देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, 17 लाख 40 प्लस 5 लाख तो ये हो जाएगा 22, 22 प्लस 11 हो जाएगा 33, ठीक है। उसके बाद में वापस सेल्स कब हो रहा है डियर फ्रेंड्स, ये हो रहा है आपका 20 तारीख को हो रहा है। कितने तारीख को हो रहा है, कितने का हो रहा है, 1 लाख का हो रहा है, 4 लाख का हो रहा है, तो यहाँ लिखोगे 1 लाख 4 लाख प्लस करो, 33 प्लस 1 34, 34 प्लस 38, समझ में आ गया। तो जितने भी सेल्स हो गए डेट के हिसाब से लिखना है और यहाँ से उसको खाली प्लस करते हुए जाना है। जहां पर आपका 40 क्रॉस हो गया, हो गया सर, हो गया 44 हो गया। ये कौन सा मंथ है डियर फ्रेंड्स, सेकेंड मई, नहीं नहीं हाँ मई है, मई का महीना है ना, सेकेंड मई को वो क्या रहेगा, रजिस्ट्रेशन रहेगा। Has the aggregate turnover the mister के एक्सिड 40 लाख से ज़्यादा हो रहा है, कब हो रहा है, second May 2020, he is liable to get a registration under the GST। कितना इजी है सर, एक तो इतना इजी सम भी आता है क्या सर, एक बार ये बताओ ना कैसा है कम्युलेटिव। देखो 1 2 प्लस किए, फिर ये 17 लाख प्लस 5 प्लस 11 यहाँ लिखोगे, 33 प्लस 1 प्लस 4 38, 38 प्लस 5 प्लस 5, समझ में आ रहा है। यहाँ से दोनों को प्लस करके यहाँ लिखते जाने का, डन। अब ये वाला एक क्वेश्चन ले लोगे डियर फ्रेंड्स और आप लोग खुद ट्राई करोगे, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग एक दो वीडियो ऐसा और भी बनाएंगे जिसका जो एग्जाम्स में आए थे। आप लोग ले लो क्वेश्चंस, बहुत इजी क्वेश्चन है। परचेज से आपको लेना देना नहीं है, किससे लेना देना होगा, डायरेक्टली सेल से। बहुत इजी में मैंने समझाया हूँ, 10 मार्क्स तो कंफर्म मिलेंगे डियर फ्रेंड्स, ये एग्जाम में आता है। सारी चीज़ें लेना है, वो एक्सपोर्ट हो रहा है, वो इंटरेस्टेड हो रहा है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सप्लाई हो रहा है ना, सारी चीज़ें ले लो, डोंट वरी। ताकि ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा तुम्हारा टेक्स्ट बुक में आपको पूरा स्पेशली दिया हुआ था, ठीक है डियर फ्रेंड्स। अगर इसका पूरा पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ आप मेरे WhatsApp Group पर या टेलीग्राम पर ऐड हो जाना, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.